Hello everyone, welcome to our channel Vidya's Masti ki Pathshala. तो लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था, practice set 1.2 स्टार्ट करने से पहले उसका कुछ बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी होता है। तो देखो, अभी हमने लास्ट क्लास में देखा था कि graphical method से Linear equation को कैसे सॉल्व किया जाता है। ठीक है, हमने देखा था वहाँ पर कुछ, हम लोग कोऑर्डिनेट्स फाइंड करते हैं जहाँ पर हमें एक्स और वाई की कुछ वैल्यूज़ मिलती है और वहाँ से हम लोगों ने एक ग्राफ पुट किया था। वहाँ पर दो लाइन इंटरसेक्ट होती है और जो दो लाइन इंटरसेक्ट होती है उस पॉइंट पर हम लोगों ने एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर कौन सा पॉइंट आता है ये चेक किया था। एंड then हम लोगों ने एक्स और वाई इनकी वाई वैल्यूज फाइंड आउट की थी, बराबर है। और उससे पहले भी हम लोगों ने कुछ elimination method से सॉल्व किया था, बराबर है। वहाँ पर हम लोग एडिशन सब्ट्रैक्शन ऐसा कुछ करते थे, लेकिन उसके बाद हमने देखा था graphical method से। अभी उससे ही रिलेटेड हमें practice set 1.2 सॉल्व करनी है। तो इसमें आपको दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन में आपको टेबल ऑलरेडी दिया हुआ है और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, यहाँ पर आपको 6 प्रॉब्लम्स दिए हुए हैं। यहाँ पर आपको 6 में ही टेबल्स निकालने हैं, उसके बाद आपको ग्राफ निकालना है एंड then आपको एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट हमारा our फर्स्ट क्वेश्चन। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया है आपको, ऑलरेडी बॉक्सेस दिए हुए हैं। तो अभी हम इन बॉक्सेस को फिल करेंगे। मतलब हमारे पास x की वैल्यू है तो हम लोग y की वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं, y की है तो x की फाइंड आउट करेंगे। तो अभी देखो कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हमारा हमारा फर्स्ट पॉइंट होगा, हमारा फर्स्ट इक्वेशन क्या है, x plus y is equals to three. तो ये होगा आपका फर्स्ट इक्वेशन का ग्राफ, सॉरी टेबल। सो हमें सबसे पहले कौन सी वैल्यू दी हुई है, x is equals to three. So मैं यहाँ पर लिखूंगी x is equals to three. हमारा आंसर क्या आएगा, three plus y is equals to three, बराबर है। So y is equals to three minus three is equals to zero. So y is equals to zero, मतलब y is equals to क्या आया आपका, ज़ीरो। तो मेरा यहाँ पर वैल्यू, मेरा x की वैल्यू जब थ्री होगी तब y की वैल्यू क्या होगी, तब मेरी y की वैल्यू होगी ज़ीरो। क्या होगी, ज़ीरो। तो मैं देखो यहाँ पर लिखती हूँ ज़ीरो। ओके, तो देखो यहाँ नीचे दिया ही हुआ दिया है थ्री कॉमा ज़ीरो। देन हम सेकंड को सॉल्व करते हैं। इसमें ये हमारा फर्स्ट हो गया। देन एक्स, देन क्या दिया है आपको, y is equals to five, y is equals to five. Okay, फिर हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे। सो क्या मिलेगा हमें, x plus five is equals to three, correct है। Then x is equals to three minus five, so हमें क्या मिलेगा, माइनस टू। क्या मिलेगा, माइनस टू। तो मतलब यहाँ पर आंसर क्या आएगा आपका, ये देखो यहाँ पर आपका आंसर आएगा माइनस टू।
ओके, क्या मिलेगा आपको यहाँ पर? माइनस टू, तभी आपको फाइव मिलेगा, y is equals to five. और हम इस ब्रैकेट पे क्या लिखेंगे? माइनस टू कॉमा फाइव। समझ में आया इतना? यहाँ पर माइनस टू लिखा है मैंने। उसके बाद देखो, उसके बाद हम लोग थर्ड फिल फिल आउट करेंगे, पर उसको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको y भी दिया है, x भी दिया है। आपको y दिखा होगा थ्री, लेकिन x दिखा क्या? ये देखो यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं ज़ीरो कॉमा थ्री, सो यहाँ पर क्या आएगा? ज़ीरो आएगा। तो ये होगा आपका first table. Now move to the second table. Second table में आपका सेकेंड इक्वेशन क्या है? देखो x minus y is equals to four, बराबर है, ये आपका सेकेंड इक्वेशन है। इसमें हम सबसे पहले y is equals to zero put करेंगे, ठीक है। तो x is equals to अपने को फाइंड फाइंड आउट करना है। तो हमारा इक्वेशन क्या है? X y की जगह हम क्या पुट करेंगे? Zero, minus zero is equals to four, this is correct. Then x is equals to क्या मिला हमें? फोर, राइट। सो मेरा यहाँ पर आंसर क्या आ गया? X is equals to four. Then मेरा सेकेंड देखो, x is equals to minus one दिया हुआ है, तो मेरा इक्वेशन क्या होगा? ये क्या है इक्वेशन? ये है हमारा। सो, क्या मिलेगा? Minus one minus y is equals to four. मुझे माइनस वाई नहीं प्लस वाई चाहिए, तो मैं इसको इस साइड लेके जाऊंगी और माइनस सॉरी फोर को माइनस लेफ्ट हैंड साइड लेके जाऊंगी। तो क्या मिलेगा? Minus one minus four is equals to y, then y is equals to minus five. क्या मिला मुझे? माइनस फाइव। तो क्या आया? माइनस वन के साथ माइनस फाइव आया। एंड देन थर्ड में क्या दिया है? जीरो माइनस फोर। तो ये कोऑर्डिनेट्स हमने यहाँ लिखे ही हुए हैं। देन यहाँ पर हम लोग कोऑर्डिनेट्स लिख लेंगे फोर जीरो और यहाँ पर माइनस वन माइनस फाइव। समझ में आया आया इतना? अभी हम इन कोऑर्डिनेट्स का यूज़ करके क्या फाइंड आउट करेंगे? ग्राफ फाइंड आउट करेंगे। देखो अभी ग्राफ फाइंड आउट कैसे करेंगे। अभी मेरे पास ऑनलाइन ग्राफ नहीं है, कोई भी टूल्स ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन के टूल्स नहीं है, इसलिए मैंने सिर्फ एक ब्लैंक पेज पर, एक ब्लैंक साइड स्लाइड पर मैंने ये सिखाया है। आपको ग्राफ पर ये सॉल्व करना होगा। देखो मैंने यहाँ पर एक ग्राफ भी दिया हुआ है सभी क्वेश्चन में कि कैसे आपको पुट करना है, ये मैं बाद में बताऊंगी। तो अभी हम यहाँ पर पुट करते हैं। तो देखो मैंने यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट्स आए ना हमारे टेबल में, वही बस इनको शॉर्ट में यहाँ पर लिख दिया ताकि मुझे बार बार वो स्लाइड पीछे ना करनी पड़े। तो देखो फर्स्ट ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन का ग्राफ है, ये सेकंड इक्वेशन का सेकंड इक्वेशन के पॉइंट है। तो फर्स्ट इक्वेशन का फर्स्ट पॉइंट क्या आया था? थ्री कॉमा जीरो। देख लो एक बार, ये देखो three comma zero minus two five zero three, यही मैंने यहाँ पर भी लिखा है। देखो तो फर्स्ट पॉइंट क्या है? Three comma zero. Three comma zero कहाँ है मेरा पॉइंट, दिखा क्या आपको? ये देखो थ्री ये है on x axis, y axis पर जीरो मतलब सेंटर पर, तो ये होगा मेरा फर्स्ट पॉइंट, करेक्ट।
तो मैं यहाँ पर लिख दूँ थ्री कॉमा ज़ीरो। देखो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ three comma zero. Okay, then next is your minus two and five. Minus two on negative axis, x axis यहाँ पर है minus two and then five कहाँ पर है आपका, देखो फाइव ऑन पॉजिटिव एक्सिस ये यहाँ पर है, दिख रहा है आपको। देन यहाँ पर हमारा पॉइंट आएगा minus two comma five. Okay, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ minus two comma five. Then third is zero comma three, zero on x axis and on three is on y axis. तो मेरा थ्री है यहाँ पर, तो मेरा पॉइंट कहाँ से जाएगा, ज़ीरो कॉमा थ्री। अभी आपको ये तीन पॉइंट्स नज़र आ रहे होंगे। अभी हम इन तीन पॉइंट्स को एक लाइन से ज्वाइन कर लेंगे। देखो अभी हम इसको एक स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करेंगे इन तीनों पॉइंट्स को। अभी हो सकता है मेरे ये तीनों पॉइंट्स एक लाइन पर ना आए, लेकिन आप जब ग्राफ, ग्राफ टेबल जब भी आप लोग फॉर्म करोगे आपके आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर मेरा कोई भी मेजरमेंट से नहीं किया हुआ है मैंने, सभी मैंने सिर्फ कुछ ऐसे मतलब पेंसिल पेन का और स्केल का यूज़ करके नहीं किया है, ठीक है, डायरेक्ट डायरेक्ट निकाल रही हूँ। तो ये जो आपको ये जो पॉइंट दिखाई दे रहा है ना माइनस टू कॉमा फाइव का, ये बराबर उस लाइन पर ही है, देखो यहाँ पर है, ठीक है। सो ये किस इक्वेशन, मतलब ये कौन से इक्वेशन का ग्राफ हुआ, ये फर्स्ट इक्वेशन का ग्राफ हुआ, ग्राफ लाइन हुई। तो हमारा फर्स्ट इक्वेशन क्या था यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग इस लाइन पर लिख देंगे x plus y is equals to three, क्योंकि हमें ये, ये जो कोऑर्डिनेट्स मिले हैं ये हमें किस वजह से मिले हैं, x plus y is equals to three, इस इक्वेशन के वजह से मिले हैं, इसलिए मैं इस लाइन पर उसका इक्वेशन भी लिख दूंगी कोई भी एक कॉर्नर पर, ठीक है, बीच में नहीं लिखेंगे, वो अच्छा नहीं लगता। देन नाउ अभी हम देखेंगे सेकेंड कोऑर्डिनेट सेकेंड इक्वेशन के, फोर कॉमा ज़ीरो। देखो फोर कहाँ पर है, on x axis and y axis पर ज़ीरो, मतलब ये पॉइंट यही आएगा, बराबर है। And then minus one comma minus, minus one comma minus five, minus one on x axis and minus five is on negative y axis. तो देखो माइनस वन यहाँ पर है लेकिन माइनस फाइव यहाँ पर है, तो हमारा पॉइंट्स कहाँ पर आएगा, लगभग यहाँ पर आएगा आपका पॉइंट्स। मैं यहाँ लिख देती हूँ minus one comma minus five, ठीक है। और ये कौन सा पॉइंट था हमारा, four comma zero. Then third point is zero comma minus four. Zero कहाँ पर है, सेंटर पर, और माइनस फोर कहाँ पर है, ये यहाँ पर आ है, बराबर है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ ज़ीरो कॉमा माइनस फोर, दिख रहा होगा। सो, अभी हम इसको भी एक लाइन से ज्वाइन कर लेते हैं। देखो ये होगा ऐसे लाइन, सॉरी मैं इसको एक बिल्कुल स्ट्रेट लाइन निकालती हूँ, ओके। फिर आपको इसका इंटरसेक्शन देखना होगा, ये फिर से नहीं आ रही, सॉरी हाँ बच्चों, एक मिनट लेट हो जाएगा आपको।
देखो अभी मैं निकालती हूँ, ये देखो ये जा रही है ऐसे, ठीक है। अभी आपको ये दिखाई नहीं दे रही होगी, मे भी हो सकता है, ठीक है। ये देखो अभी ये जो ग्रीन पॉइंट है ना, यहाँ पर ये जो ग्रीन पॉइंट है ये आपका है एक ही लाइन पर, मतलब ये तीन पॉइंट्स आ रहे हैं आपको, तीन पॉइंट्स दिखाई दे रहे होंगे। ये देखो एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, ठीक है। तो अभी ये इंटरसेक्ट हुआ कहाँ पर है ये देखना ज़रूरी है। सबसे पहले क्या देखना ज़रूरी है, ये दोनों पॉइंट्स इंटरसेक्ट कहाँ पर हुए हैं। देखो ये थ्री और फोर के बीच में ऑन एक्स एक्सिस पर इंटरसेक्ट हुआ, और ये देखो ज़ीरो यहाँ पर है, यहाँ पर वन है, तो ये बीच में हुआ, दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये ये देखो थ्री और फोर के बीच में आएगा तो मतलब क्या होगा, वो थ्री पॉइंट फाइव होगा। एंड यहाँ पर ज़ीरो एंड माइनस वन के बीच में आ रहा है, ज़ीरो एंड माइनस वन के बीच में, मतलब क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव होगा, करेक्ट है। सो हमारा एक्स कॉमा वाई ये कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे, three point five comma minus zero point five. This is your coordinates and this is your answer. Last answer हमने एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट की है। तो देखो यहाँ पर हम लोग लास्ट में लाइन क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लास्ट में लाइन लिखेंगे the two simultaneous equation are intersect at point three point five comma minus zero point five, this is minus minus zero point five, okay. यहाँ पर भी हम लिख देंगे three point five minus zero point five, okay. यहाँ पर आपका एक्स क्या आया है three point five and this is your answer minus zero point five, okay. So this is your first question. Now like this we have to solve another six problem. मैंने ये थोड़ा धीरे धीरे लिया है क्योंकि यहाँ पर मुझे अच्छे से समझाना था। अभी मैं इसका ग्राफ दिखा देती हूँ एक बार। ये देखो, ये ग्राफ आपका ग्राफ पेज पर ऐसे दिखेगा। यहाँ पर मैंने एक साइड में स्केल लिख ली है, देखो यहाँ पर मैंने स्केल भी ली हुई है। यहाँ पर मेरे दो इक्वेशन है। ये मेरा लास्ट में आया हुआ आंसर, यहाँ मुझसे गलती से एक गलती हो गई है, यहाँ पर मेरा आंसर माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव आया था, मैंने गलती से वहाँ पर ज़ीरो लिख दिया। क्या है वहाँ पर आंसर ज़ीरो पॉइंट फाइव, और मेरा मैंने ग्राफ पर करेक्ट दिखा दिया है। और यहाँ पर भी मैंने कोऑर्डिनेट्स दिखाते वक्त सिर्फ थ्री पॉइंट फाइव के साथ ज़ीरो लिखा, वहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फाइव कर देना माइनस, ओके। ये मुझसे गलती से हुआ है। यहाँ पर मैंने दो इक्वेशन देखो, यहाँ पर मैंने एक इक्वेशन लिया, यहाँ पर मैंने दूसरा इक्वेशन लिख दिया। मैंने दो लाइन देखी और ये देखो यहाँ पर इंटरसेक्ट हो रहा, वो पॉइंट्स लिख दिए, ठीक है। This is your answer. Now move to the second question. अभी सेकेंड क्वेश्चन में हमें छः क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा ये फास्ट लूँगी क्योंकि छः क्वेश्चन एक साथ एक जैसे ही है, ओके। सो अभी now let's see first question. First question में क्या दिया है, दो इक्वेशन दिए हैं। अभी हमको आ, क्या बोलते हैं उसको टेबल बनाना पड़ेगा। फर्स्ट एक्स की वैल्यू पुट करेंगे, हमें वाई की वैल्यू मिलती जाएगी। तो अभी देखो सबसे पहले हम लोग सबसे फर्स्ट इक्वेशन लेते हैं। ये फर्स्ट इक्वेशन का टेबल है, ये सेकेंड इक्वेशन का टेबल है, ठीक है। X plus y is equals to six. आप यहाँ पर x की वैल्यू कुछ भी पुट कर सकते हो, ज़ीरो टू लेके वन टू थ्री फोर यहाँ तक, या तो minus one minus two minus three minus four up to the infinity. आप कहीं पर भी कोई भी नंबर ले सकते हो, लेकिन आपके ग्राफ पर आप पुट कर सको उतनी ही वैल्यू लो। आप बीस लोगे पच्चीस लोगे तो आप ग्राफ पर आपको पुट करने में बहुत दिक्कत होगी, ठीक है। So try to smallest value, try to put smallest value, okay. So हमारा फर्स्ट देखो क्या है, हम अगर x की वैल्यू ज़ीरो पुट करते हैं, क्या पुट करेंगे, ज़ीरो। मैं अगर ज़ीरो पुट करती हूँ, देखो मैं यहाँ पर लिखती लिखती हूँ ज़ीरो पुट करती हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा, मेरा फर्स्ट इक्वेशन ये है। सो मैं zero plus y is equals to six, so मेरा y is equals to क्या आया आंसर, सिक्स। मतलब जब मैंने ज़ीरो पुट किया तो मैं मुझे क्या मिला आंसर, सिक्स मिला। सो मेरे कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, zero comma six. Understood. Now second, अभी सेकेंड देखो, अगर मैंने x सेकेंड वैल्यू मैंने अगर वन पुट कर दी, अगर मैंने वन वैल्यू पुट कर दी तो यहाँ पर ये वन है, ओके। तो क्या होगा equation, x plus y is equals to six है, तो मैंने x की जगह वन पकड़ लिया। So y one plus y is equals to six, then one को इस साइड लेके जाऊंगी तो क्या होगा, y is equals to six minus one is equals to five. So मैं मेरा यहाँ पर क्या आएगा आंसर, फाइव, ओके। इतना समझ लिए। अब थर्ड में मैं अगर मैं टू पुट करती हूँ तो आप सॉल्व करो, एक मिनट के लिए पॉज करो और सॉल्व करो, चलो फटाफट देखो तो क्या होगा ये। अगर मेरा ये इक्वेशन है x plus y is equals to six, मेरा इक्वेशन है, सो इक्वेशन के हिसाब से मैं अगर यहाँ पर टू पुट करती हूँ, क्या पुट करती हूँ, टू पुट करती हूँ, तो देखो मैं यहाँ पर क्या लिखूँगी अभी, टू टू पुट करती हूँ तो मुझे क्या मिलता है, देखो two plus y is equals to six, then y is equals to six minus two, so four, y is equals to four. तो मुझे टू जब पुट किया तब क्या मिलेगा, फोर। तो यहाँ पर हम कोऑर्डिनेट्स लिख देंगे one comma five, okay, one comma five और यहाँ पर टू कॉमा फोर, ये कोऑर्डिनेट्स हम लोग लिख देंगे। इतना समझ में आया। नाउ ऐसे ही सेम वे से हम लोग सेकेंड टेबल भी पुट करेंगे। सेकेंड टेबल में हमने अगर ज़ीरो पुट किया, क्या पुट किया, ज़ीरो पुट किया, तो हमारा सेकेंड इक्वेशन क्या है, x minus y is equals to four. अगर मैंने x is equals to zero put किया तो मुझे y is equals to क्या मिलेगा, क्या मिलेगा, zero minus y is equals to four. This is minus, minus side को मैं इस साइड लेके जाऊंगी, so y is equals to minus four, minus four. तो मेरा आंसर क्या आया, माइनस फोर। उसके बाद हम यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स लिख देंगे, ज़ीरो क्या लिखेंगे, ज़ीरो कॉमा माइनस फोर।
अब सेकंड में देखो, मैं अभी सेकंड में क्या पुट करती हूँ, मैं सेकंड में पुट करूँगी minus one comma minus one comma minus five. क्या पुट करूँगी, minus one comma minus five. तो आप एक बार निकाल के देखो, अगर मैंने माइनस वन पुट किया, क्या पुट किया, माइनस वन, तो मुझे क्या मिलता है, y is equals to मुझे क्या मिलता है, देखो x minus y is equals to four है, so minus one minus y is equals to four, so four इस साइड जाएगा, minus one minus four is equals to y, so y is equals to मुझे क्या मिला, माइनस फाइव। देखो क्या मिला, माइनस फाइव, तो मैं यहाँ पर माइनस फाइव लिख दूँगी। फिर मुझे कोऑर्डिनेट्स क्या मिलेंगे, minus one comma minus five. Okay, यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन समझो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, तो आप लोग अच्छे से लिखना टेबल बना के। ओके, अभी हम थर्ड में क्या पुट करेंगे, थर्ड में हम लोग पुट करेंगे x minus y is equal to four, ये आपका इक्वेशन है। तो अगर मैं यहाँ पर कंसिडर करती हूँ टू, अभी मैं पॉजिटिव टू पुट, पुट करती हूँ, so two minus y is equal to four, correct. Then two इस फोर को इस साइड लेके जाऊँगी, y को इस साइड लेके आऊँगी, so minus four is equal to y, this is correct. Then y is equal to minus two मिलेगा हमें, क्यों, फोर में से टू गया तो टू मिलता है, और जो साइन बिगेस्ट नंबर को होता है वो हम साइन दे देते हैं, correct. Then y is equal to हमें क्या मिला, माइनस टू, मतलब जब हमने टू पुट किया तो हमें मिला क्या, minus two, two comma minus two. Okay, अब इससे रिलेटेड हम हमारा ग्राफ बना लेते हैं। तो अभी ग्राफ पे देखो, यहाँ पर मैंने स्केल भी लिखी हुई है और पॉइंट्स भी लिख दिए हैं। अब एक एक पुट करो, zero comma six, zero comma six is your first point. Okay, so zero comma six देखो कहाँ पर आएगा, जीरो ऑन एक्स एक्सिस पर आएगा and six on Y axis पर, मतलब यहाँ पर पॉइंट आएगा फर्स्ट आपका, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगी zero comma six. Then second point is one comma five, one on positive axis यहाँ पर है and five is on negative axis यहाँ पर, मतलब ये पॉइंट आएगा हमारा दिस पर, इस पॉइंट पर वन कॉमा फाइव, ठीक है। Then two comma four, two कहाँ पर है, on positive x axis and four is on negative x axis, मतलब मेरा पॉइंट आएगा यहाँ पर लगभग टू कॉमा फोर, ठीक है। तो अभी मैं इन लाइंस को ज्वाइन कर लेती हूँ, क्या कर लेती हूँ, ज्वाइन कर लेती हूँ एक स्ट्रेट लाइन से। तो देखो मेरी स्ट्रेट लाइन कैसे हो रही है, फाइंड फाइंड आउट कैसे मिल रहा है मुझे, देखो कहाँ है ये जा रही है मेरी लाइन ऐसे, देखो एक ही पॉइंट पर जा रही है मेरी, ये है मेरी एक स्ट्रेट लाइन, ये होगी आपकी एक स्ट्रेट लाइन फर्स्ट इक्वेशन की। और मेरा फर्स्ट इक्वेशन क्या है आपको याद होगा, फर्स्ट इक्वेशन था हमारा x plus y is equals to six, ठीक है। अभी हम बाकी के पॉइंट्स पुट करेंगे सेकेंड लाइन के लिए, ठीक है। सेकेंड लाइन के लिए अगर ये आप एक्स को एक्सटेंड कर लेना थोड़ा सा, यहाँ पर। देन मैं अभी सेकेंड पॉइंट पुट करती हूँ, जीरो माइनस फोर, जीरो यहाँ पर है और माइनस फोर निगेटिव एक्सिस पर देखो यहाँ पर, मतलब मेरा फर्स्ट पॉइंट मिलेगा यहाँ पर। Then minus one comma minus five, minus one ये देखो यहाँ पर है और minus five negative axis y axis पर यहाँ पर, मतलब ये मेरा पॉइंट आएगा यहाँ पर। ये होगा आपका, ये कौन सा पॉइंट था आपका, ये पॉइंट था आपका ज़ीरो कॉमा माइनस फोर एंड ये पॉइंट था आपका minus one comma minus five. अब लास्ट क्या है, two on positive x axis and minus two on negative y axis, मतलब ये पॉइंट आएगा मेरा यहाँ पर। ओके, तो जब हम लोग ये वाले पॉइंट्स पुट करेंगे तो इसको जो जॉइंट लाइन करती है, लाइन जॉइन करो, ये देखो ये कहाँ से जाती है, देखो अभी ये पॉइंट्स नहीं भी आ सकते हैं। अब मैं ये ज़रूरी नहीं है कि आपके ये पॉइंट्स आएंगे ही बराबर लाइन पर, ठीक है। ये थोड़ा सा ऊपर चाहिए था, अभी नहीं आ रहा मेरे वजह से, मैंने शायद गलत, मतलब गलत नहीं किया है, लेकिन यहाँ पर कुछ तो भी ये चाहिए था, ठीक है। लेकिन ये ऐसा नहीं होता, यहाँ पर अभी मेरे पास स्केल पेंसिल नहीं होने के कारण ये थोड़ा सा अलग दिख रहा है, पर ये ऐसे नहीं दिखता। ये देखो ये यहाँ पर है, ये ऐसे होता है, मतलब ये ऊपर वाले साइड में यहाँ पर क्रॉस हो रहा है। देखो कहाँ पर क्रॉस हो रहा है, ये ये देखो ऊपर साइड में यहाँ पर क्रॉस हो रहा है और मेरा यहाँ पर थोड़ा सा सेंटर में ही आ गया, ये थोड़ा सा ऊपर चाहिए था। ओके, ये वन आता है। तो जिस लाइन पर ये इंटरसेक्ट होता है, देखो बराबर फाइव पर ही इंटरसेक्ट हो रहा है, ये देखो यहाँ पर फाइव पर ही इंटरसेक्ट होता है, लेकिन ये थोड़ा सा ऊपर चाहिए था, मतलब यहाँ पर चाहिए था। तो यहाँ मुझे पॉइंट्स क्या मिलते हैं, फाइव कॉमा वन, यहाँ पर इंटरसेक्ट होता ना, मतलब इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट होता तो मुझे ये पॉइंट्स मिल जाते हैं। और ये सेकंड वाली इक्वेशन की लाइन थी, ठीक है। तो यहाँ पर आप इक्वेशन भी लिख देना, क्या होगी आपकी सेकंड इक्वेशन, एक्स, एक्स क्या है, x x minus y is equals to four, this is your second equation. तो ये मैंने लिख दिया और मेरा इंटरसेक्ट हुआ फाइव कॉमा वन पर। तो ये आपके होंगे एक्स और वाई के, x comma y is equals to क्या मिला आपको, फाइव कॉमा वन। तो हम लोग यहाँ पर आंसर क्या लिखेंगे लास्ट में, लास्ट में हम लोग आंसर लिखेंगे यहाँ पर five comma one is your intersection between two lines. Okay, so x is equals to five and y is equals to one. ये लाइंस आपको लिखनी ज़रूरी है, समझे। एक एक आप सबसे पहले जैसे आपने पुट किया वैल्यू वैसे वैसे आप लोगों को लिखना है, एक एक स्टेप बाय स्टेप, एंड फिर हम लोगों को ग्राफ भी दिखाना है और लास्ट में ये दो लाइंस भी लिखनी है, समझे। नाउ सेकंड देखो, अभी सेकंड में अभी मैं सेकंड से आपको सीधा सीधा वैल्यू जो है वो पुट करके दिखा देती हूँ। मैं एक एक सॉल्व करूँ नहीं करूँगी, सिर्फ एक एक एग्जाम्पल बता दूँगी, ठीक है। तो अभी मैं फर्स्ट वाले इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए, फर्स्ट वाले इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए मैं कौन कौन से वैल्यू पुट कर सकती हूँ, कोई भी, बराबर है। तो मैं यहाँ पर पुट करती हूँ, मैं कौन कौन से पुट कर सकती हूँ, ज़ीरो पुट कर सकती हूँ, फाइव। तो ज़ीरो अगर मैंने पुट किया तो क्या आता है मैं ये दिखा देती हूँ। उसके बाद अगर मैंने वन पुट किया तो मुझे फोर मिलता है, अगर मैंने टू पुट किया तो मुझे थ्री मिलता है। ये आप लोग सॉल्व करके देख लेना एक बार। अगर मैंने गलत किया होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि मैम आप यहाँ पर गलत हो। ओके, सो मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, अगर मैं x is equals to zero put करती हूँ तो मुझे इक्वेशन क्या मिलता है, zero plus y is equals to five, मतलब y is equals to मेरा आंसर क्या आ गया, फाइव। ओके, तो यहाँ आएगा मेरा answer five, zero comma five, then one comma four और यहाँ पर two comma three. This is your answer. ठीक है, ये दो आपको सॉल्व करके देखना है, मैंने सिर्फ यहाँ पर फास्ट फास्ट बता दिया। अभी मुझे अगर सेकेंड इक्वेशन को, सेकेंड टेबल को सॉल्व करना है तो मैं क्या करूँगी, मैं अभी आप, और एक और बात, सिर्फ आप x की वैल्यू नहीं ले सकते, आप y की वैल्यू लेकर भी x की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, मैं एक एग्जांपल बता देती हूँ। अभी अगर मैं y की वैल्यू माइनस फोर पुट करती हूँ तो मुझे x क्या मिलेगा, सेकेंड इक्वेशन क्या है, x minus y is equals to three. So मैं x minus y is equals to minus four put करती हूँ तो मुझे क्या मिलता है, three. So x plus four is equals to three, क्योंकि ये माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। Then x is equals to three, इस फोर को इस साइड लेके जाऊंगी माइनस फोर होगा। सो उसके बाद मुझे क्या मिलेगा, x माइनस वन, तो x की वैल्यू क्या मिली, माइनस वन। ओके, फिर मैं यहाँ पर लिख दूंगी minus one comma minus four. वैसे ही आपको बाकी के फाइंड आउट करने हैं। यहाँ पर अगर मैं टू लेती हूँ x के लिए तो मुझे माइनस वन मिलता है, अगर मैं ज़ीरो लेती हूँ तो मुझे माइनस थ्री मिलता है। ये आपको सॉल्व करके देखने हैं। ठीक है, मैं अभी इतना सारा सॉल्व करके दिखाऊंगी तो आपका वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और छः प्रॉब्लम्स है। ठीक है, इसलिए अभी हम लोग ग्राफ पुट करते हैं फटाफट। देखो अभी फर्स्ट पॉइंट क्या है, जीरो कॉमा फाइव, जीरो यहाँ पर है, फाइव ऑन पॉजिटिव एक्सिस यहाँ पर आएगा आपका फर्स्ट पॉइंट। कौन सा आएगा, zero comma five. Then one comma four, one यहाँ पर है, फोर कहाँ पर है, वन कॉमा फोर मतलब लगभग यहाँ पर आपका सेकेंड पॉइंट आएगा, one comma four. Okay, then third point is two comma three, two यहाँ पर है, थ्री यहाँ पर, मतलब मेरा थर्ड पॉइंट यहाँ पर आएगा, बराबर है। अब मैं इससे रिलेटेड एक लाइन निकाल लेती हूँ, स्ट्रेट लाइन, वो कहाँ से आ, कहाँ से क्रॉस आउट होती है देखो ज़रा।
मे बी ये एक लाइन पर नहीं भी आ सकते, ज़रूरी नहीं है कि ये आएंगे। हाँ, ये सिर्फ मैं आप लोगों को समझा रही हूँ और वो भी विदाउट स्केल, इसलिए गलत भी हो सकता है, लेकिन ग्राफ में मैंने उसके पीछे दिखाया है, तो वो एक बार वीडियो पॉज करके देख लेना, चेक कर लेना कि मैंने कैसे वहाँ पर ड्रॉ किया है। ठीक है, तो ये इक्वेशन फर्स्ट की लाइन है और अब आपका इक्वेशन फर्स्ट क्या था, x plus y is equals to five. क्या था आपका equation, x plus y is equals to five. और ट्राई करो कि मेरे साथ सॉल्व करना है, मतलब फटाफट हो भी जाएगा। नाउ सेकेंड बॉक्स का इक्वेशन कहाँ पर है आपका, देखो अभी आप सेकेंड बॉक्स के लिए minus one minus four, minus one यहाँ पर है और माइनस फोर ये देखो यहाँ पर, मतलब पॉइंट कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा, minus one comma minus four. Then आपका सेकेंड पॉइंट है two comma minus one, two on positive x axis, negative x axis पर माइनस वन। ठीक है, इतना समझ लिए। मैं यहाँ पर ये पॉइंट आउट कर देती हूँ, minus one comma minus four और ये आपके थे टू कॉमा माइनस वन। ठीक है, थर्ड पॉइंट का क्या है आपका, ज़ीरो और माइनस थ्री, ज़ीरो तो सेंटर में आएगा, माइनस थ्री और निगेटिव एक्स एक्सिस ये देखो यहाँ पर है, तो यहाँ आपका पॉइंट क्या आएगा, ज़ीरो कॉमा माइनस थ्री। अभी हम इसको ज्वाइन कर लेते हैं, इसको हम लोग ज्वाइन करते हैं, देखो ये कहाँ से जाएगी, ये थोड़ा सा मतलब ऐसे जाएगी, देखो ठीक है, ये ऐसे जाएगी। तो अब ये कहाँ पर इंटरसेक्ट होती है ये देखो, सबसे पहले आप लोग ये आपको देखना ज़रूरी है कि ये इंटरसेक्ट कहाँ पर होती है। ठीक है, तो ये इक्वेशन सेकंड इक्वेशन क्या था आपका, सेकंड इक्वेशन था आपका x माइनस थ्री, क्या था, x minus y is equals to three. ठीक है, ये आपको इक्वेशन लिखना ज़रूरी है। अभी इंटरसेक्ट कहाँ पर हुई ये देखो, ये देखो थ्री और फोर के बीच में हो गया, थ्री और फोर के बीच में, लेकिन ये थोड़ा सा गलत आ रहा क्योंकि ये पूरा फोर पर आना चाहिए, आपका आंसर फोर एंड वन पर। ठीक है, ये वन पर थोड़ा सा ये नीचे और स्लाइटली आगे चला गया, ये पीछे रह गया है, तो आपको ये थोड़ा सा यहाँ पर समझना होगा। देखो तो हमें पॉइंट्स कौन सा मिला, फोर कॉमा वन, यही आपको पॉइंट मिलेगा। तो आपका एक्स कॉमा वाई क्या होगा, ये होगा आपका फोर कॉमा वन। तो यहाँ पर देखो ग्राफ पर देख लो, यहाँ पर चेक कर लो करेक्ट है कि नहीं। ये मैंने यहाँ पर दो इक्वेशन और इसके आंसर लिख दिए, यहाँ पर स्केल लिखी। ये दो मेरे एक्सेस है, एक फर्स्ट इक्वेशन के लिए, एक सेकंड इक्वेशन के लिए, और मेरा जो पॉइंट मिल रहा है वो है four comma minus one. Sorry यहाँ पर माइनस वन नहीं, यहाँ पर भी मैंने एक छोटी सी गड़बड़ कर ली। यहाँ पर आपके पॉइंट्स क्या आएंगे, फोर कॉमा वन, ये आपके होंगे पॉइंट्स। ठीक है, मैंने यहाँ पर भी गड़बड़ कर ली है थोड़ी सी, तो यहाँ पर आपके पॉइंट्स है फोर कॉमा वन। ठीक है, आपको लिखना है। देखो मैंने यहाँ पर ग्राफ में सही दिया है, पता नहीं क्यों मैंने यहाँ पर लिखते वक्त गड़बड़ कर ली। Then now move to the next question, third question. Third question में भी अभी मैं फटाफट बताती हूँ।
मैंने अगर थर्ड क्वेश्चन में आप कुछ भी पुट कर सकते हो, आप अपने मन से भी मर, मर्जी से पुट कर सकते हो, आपको आंसर सिर्फ करेक्ट मिलना चाहिए, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर ज़ीरो पुट करती हूँ तो मुझे ज़ीरो ही मिलता है। अगर मैं यहाँ पर माइनस वन पुट करती हूँ तो मुझे पॉजिटिव वन मिला, और अगर मैं पॉजिटिव वन पुट करती हूँ तो मुझे निगेटिव वन मिलता है। आप ये तीनों सॉल्व करके देखना, आपको वही आंसर मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने कोई गलती नहीं की है, तो आप लोग एक बार चेक कर सकते हो। देन अगर मैंने सेकेंड इक्वेशन में टू पुट किया तो मुझे माइनस फाइव मिलता है। ये मैंने पहले से ही सॉल्व करके रखे हैं, ठीक है, ताकि मुझे यहाँ पर आपका टाइम पास नहीं करना है, इसलिए मैं सारे सॉल्व करके नहीं दिखा सकती। उसके बाद हम इस पर ग्राफ पर पुट करेंगे। देखो मेरा फर्स्ट पॉइंट कहाँ आता है, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, मतलब ज़ीरो कॉमा ज़ीरो कहाँ पर मिलता है हमें, सेंटर में, मतलब मेरा first point is on centre, मतलब सेंटर में आएगा फर्स्ट पॉइंट। उसके बाद minus one and one, minus negative axis and ये देखो मेरा फर्स्ट दिन यहाँ पर पॉइंट आया। और उसके बाद one comma minus one, one comma minus one यहाँ पर पॉइंट आया, ठीक है। अभी हम इसको एक लाइन से ज्वाइन करते हैं, तो ये देखो स्ट्रेट लाइन फॉर्म होगी, ठीक है, ये होती है स्ट्रेट लाइन। तो हम लोग इस पर एक इक्वेशन लिख देते हैं, जो ये फर्स्ट इक्वेशन का है। क्या है इसकी इक्वेशन, क्या है आपकी इसकी इक्वेशन है आपका, मैं बताती हूँ आप लोगों को। इसका इक्वेशन आता है x plus y is equals to zero, x plus y is equals to zero. And then अभी हम लोग सेकेंड बॉक्स के इक्वेशन के क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट्स को पुट करते हैं। तो देखो हमें क्या मिलता है, two comma minus five, two comma minus five, two कहाँ पर है, positive x axis and minus five यहाँ पर आता है। हो गया ये first point. Then three comma minus three, three on positive, minus three is on negative. ये देखो यहाँ पर मुझे सेकेंड पॉइंट मिल जाता। देन आपको four comma minus one, four यहाँ पर है, माइनस वन यहाँ पर है, तो देखो ये मुझे मिल गया फोर कॉमा माइनस वन, ठीक है। ये आपको सारे पॉइंट्स ऐसे आ, क्या कहे इसको डिनोट करना है, ठीक है। ये थ्री कॉमा माइनस थ्री, ये टू कॉमा माइनस फाइव, ये आपको सारे पॉइंट्स लिखने हैं। उसके बाद मैं इसको इंटरसेक्ट करती हूँ दूसरे लाइन के साथ। कहाँ पर से जाती है ये लाइन, देखो ज़रा कहाँ पर से मिलती है। ये देखो ये सेवन में से ऐसी जाती है, सॉरी अभी ये थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि ये यहाँ से जाएगी, ठीक है, ये ऐसे जाएगी, देखो जा रही है ऐसे, और ये नीचे आएगी ऐसे समथिंग। यहाँ पर भी ये ये भी लाइन ऐसे एक्सटेंड होती है तो ये नीचे भी आएगी, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं इंटरसेक्ट क्या हुआ। ये आपकी सेकेंड इक्वेशन है, two x minus y is equals to nine, ये आपकी सेकेंड इक्वेशन है।
इसका इंटरसेक्शन पॉइंट कहाँ मिल रहा है आपको, देखो ये देखो थ्री पर और यहाँ पर माइनस थ्री पर मिल रहा है, ठीक है, मतलब three on x axis and minus three on y axis. So मेरा एक्स कॉमा वाई क्या मिला मुझे, थ्री कॉमा माइनस थ्री, समझे। ये जो पॉइंट आएगा फिर क्या होगा, थ्री कॉमा माइनस थ्री। देखो मेरा आंसर ये सही है, आया थ्री कॉमा माइनस थ्री, और यहाँ पर मैंने कोई गड़बड़ नहीं की, तो आप लोग लिख सकते हो बिना चेक किए, ठीक है। यहाँ पर एक्सिस लिखना, मतलब यहाँ पर यूनिट्स लिखना जो आपने लिया है, ये आपका आंसर। ये देखो यहाँ पर आपका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला है और ये दो इक्वेशन के लाइन, समझे। नाउ फोर्थ देखो, फोर्थ में अगर हम लोग पुट आउट करते हैं, अगर मैं ज़ीरो पुट आउट करती हूँ यहाँ पर तो मुझे क्या मिलता है, देखो माइनस टू मिलता है। अगर मैं वन पुट आउट करती हूँ तो यहाँ पर वन मिलता है। उसके बाद अगर मैंने माइनस वन पुट किया तो माइनस फाइव मिलता है। ये आप लोग चेक कर लेना, ठीक है, और यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स भी लिख लेना। उसके बाद अगर मैं सेकेंड बॉक्स में माइनस वन माइनस फाइव, ठीक है, यहाँ पर अगर मैंने ज़ीरो पुट कर दिया तो मुझे माइनस थ्री मिलता है, अगर मैंने टू पुट कर दिया तो मुझे वन मिलता है। अब प्लीज़ ये मत कह देना कि आप, मैंने मैम ने आपको लास्ट क्लास प्रॉब्लम सॉल्व करके नहीं दिखाए, ठीक है। आप एक बार कर लेना, आपको जैसे मैंने फर्स्ट में सेकंड में समझाया है वैसे ही, क्योंकि अगर मैं इसको समझाते बैठूंगी तो बहुत देर हो जाएगी, ठीक है। तो अभी हम इसको ग्राफ पर पुट करते हैं। ग्राफ पर देखो हम लोग कैसे पुट करेंगे, ठीक है। First point is your zero comma minus two. Zero कहाँ पर है आपका, सेंटर में है, ठीक है, ज़ीरो आपका सेंटर में, और माइनस टू ऑन निगेटिव एक्सिस यहाँ पर, मतलब this is your first point. Then one comma one, one ये देखो, और यहाँ पर भी वन, तो ये आपका सेकेंड पॉइंट। और उसके बाद minus one minus five, minus one यहाँ पर है और माइनस फाइव यहाँ पर, तो मतलब आपका पॉइंट आएगा लगभग यहाँ पर। अभी हम इसको भी एक ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है, इसको भी लाइन से ज्वाइन करते हैं। देखो ज़रा, जस्ट वन मिनट, ये लाइन नहीं आ रही, ये लाइन आ जाएगी, ठीक है। ये अगर कोई पॉइंट्स नहीं भी दिख रहा होगा वो सारे एक पॉइंट पर आते ही है, ठीक है। अब मुझसे कोई गलती हो गई होगी या इस आ, मतलब स्केल मैंने करेक्ट मेजर करके नहीं लिए हैं, इसलिए भी हो सकता है, ठीक है। तो ये मेरा फर्स्ट इक्वेशन की लाइन है और मेरा फर्स्ट इक्वेशन क्या है, three x minus y is equals to two, okay, this is your first equation. Second देखो minus one minus five, minus one कहाँ पर है, ये माइनस वन है, ये देखो माइनस फाइव यहाँ पर है, मतलब यही पॉइंट आएगा आपका फिर से minus one minus one comma minus five. और ये कौन सा पॉइंट था आपका, ये आपका था ज़ीरो कॉमा माइनस टू, ठीक है, और ये था आपका वन कॉमा वन। अभी देखो सेकंड माइनस वन फाइव मिल गया हमें यहाँ पर। उसके बाद zero minus three, zero on x axis पर ही आएगा, माइनस थ्री मेरा देखो यहाँ पर आ रहा है, ये देखो यहाँ पर है ज़ीरो कॉमा, मैं यहाँ लिखती हूँ ज़ीरो कॉमा माइनस थ्री, ये यहाँ पर दिखा। देन आपका two comma one, two positive ये वन, मतलब ये देखो यहाँ पर आपका बाद में आएगा टू कॉमा वन। तो अगर मैं इसको ज्वाइन करती हूँ तो मुझे क्या मिलता है देखो, ये मतलब ये ऐसी लाइन मिलती है, ठीक है, थोड़ी सी टेढ़ी आ, आ रही है, ये देखो ये ऐसी आती है और ये ऐसे टच करती है, ठीक है। रुक जाओ एक मिनट के लिए, रुक जाओ, मैं बताती हूँ। हम्म, ये देखो ऐसे क्रॉस आउट करती है, ठीक है, ये ऐसे क्रॉस आउट करती है यहाँ पर से, ये ऐसे क्रॉस आउट करती है। तो हमें जो पॉइंट्स मिलते हैं, ये पहले तो आप लिख लेना, ये सेकेंड इक्वेशन की है लाइन, तो आपका सेकेंड इक्वेशन आपके पास क्या है, two x minus y is equals to three, this is your second equation. और ये देखो इंटरसेक्ट कहाँ पर हो रही है, अभी ये हमारे इंटरसेक्ट होती है माइनस वन पर। देखो ये देखो यहाँ पर इंटरसेक्ट हो रही है, तो ये देखो minus one on x axis बराबर है माइनस वन एक्स एक्सिस पर, और माइनस फाइव ये यहाँ तक जाती है तो minus five on y axis, ठीक है, ये माइनस फोर पर नहीं हो रही है, माइनस फाइव पर हो रही है। तो एक्स कॉमा वाई हमारा आंसर क्या होगा, minus one on positive axis minus five on negative axis से, बराबर है। तो मैं यहाँ पर ये पॉइंट्स क्या लिखूंगी, ये दोनों लाइंस कहाँ पर इंटरसेक्ट हो रहे हैं, minus one comma minus five, समझे, ये आप लिख देना minus one comma minus five. ऐसे होंगे आपके क्वेश्चंस। अब लास्ट टू देख लो, अभी मैं स्टार्टिंग स्टार्टिंग के लेसन है इसलिए आपको होमवर्क नहीं दे रही हूँ, उसके बाद आपको होमवर्क भी मिलेगा, ठीक है। आप लोग उसको कमेंट बॉक्स बॉक्स में आपको उसके आंसर पुट आउट करने हैं। अब देखो फिफ्थ नंबर का लास्ट सेकंड है ये, इसके बाद एक और है, उसके बाद ये एक्सरसाइज आपकी ख़त्म हो जाएगी। ओके, सो अभी हम लोग अगर मैंने यहाँ पर माइनस वन पुट कर दिया, माइनस वन पुट किया तो मुझे वन ही मिलता है, चेक कर लेना, ठीक है, सॉल्व करना इसको। माइनस टू पुट किया तो मुझे यहाँ पर मिलता है वन बाय फोर, क्या मिलेगा वन बाय फोर, लेकिन इस वन बाय फोर का मतलब होता है वन को फोर से डिवाइड करो, क्या मिलेगा मुझे one point zero two eight then two zero, four five ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। तो इस वन बाय फोर का मतलब होता है zero point two five, zero point two five. अगर मैंने यहाँ पर वन पुट किया तो मुझे क्या मिलता है, फाइव बाय टू मिलता है। सो अगर मैं फाइव बाय टू को फाइव को टू से डिवाइड करूँगी तो क्या मिलेगा, बराबर है one point zero two five ज़ा, मतलब मुझे यहाँ मिलेगा टू पॉइंट फाइव। ओके, ये आपको पुट करना है और जब आप बुक में लिखोगे, पेपर में लिखोगे तो आपको एक एक सॉल्व करके के भी दिखाना है।
ठीक है, तो अभी सेकेंड इक्वेशन के लिए अगर मैं पुट करती हूँ तो मुझे क्या मिलता है, मुझे यहाँ पर मिलता है टू पुट किया तो फाइव मिल जाएगा, माइनस टू पुट किया तो माइनस फाइव मिल जाएगा, ज़ीरो पुट किया तो मुझे ज़ीरो मिल जाएगा। ये आपके होंगे दो बॉक्सेस। अब इससे रिलेटेड ग्राफ देख लो, कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है minus one one, minus one on negative X axis and minus positive one on positive Y axis, यहाँ पर आएगा पॉइंट। उसके बाद minus two, minus two on X axis यहाँ पर है और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव कहाँ पर है, ज़ीरो और वन के बीच में ये क्या होता है, हाफ होता है, और इसके बीच में भी जो हाफ होता है वो होता है आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। तो मेरा कहाँ पर आएगा, वो यहाँ पर आएगा, ठीक है, वो यहाँ पर आएगा। क्या आएगा ये, minus two comma zero point two five. उसके बाद मेरा पॉइंट है one comma two point five, one यहाँ पर है, टू यहाँ पर, टू और थ्री के बीच में क्या मिलेगा, टू पॉइंट फाइव। सो मेरा थर्ड पॉइंट आएगा यहाँ पर। ये कौन सा पॉइंट होगा, वन कॉमा टू पॉइंट फाइव। अब इसको फिर से हम लोग एक स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करते हैं तो मुझे लाइन क्या मिलती है, देखो ज़रा, ये देखो, ठीक है, थर्ड पॉइंट बराबर आ नहीं रहा तो आप उसको करेक्ट कर लेना। तो ये मेरी इक्वेशन क्या हो गई, ये मेरी इक्वेशन हो गई three x minus four y is equals to seven. This is your first equation. Then second को पुट करो, two comma five, two comma five आपको कहाँ दिख रहा है, दिखाई दे रहा है क्या, टू कॉमा फाइव, ये देखो two this on and five is on this, so यहाँ पर मेरा फर्स्ट पॉइंट आएगा। Then second is minus two minus five, minus two यहाँ पर है, माइनस फाइव यहाँ पर है, तो देखो मेरा माइनस टू माइनस फाइव यहाँ पर आ गया, हम्म, बराबर है। तो ये कौन सा पॉइंट था, टू कॉमा फाइव, और यहाँ पर मेरा मिल रहा है minus two comma minus five, सही है। देन ज़ीरो कॉमा ज़ीरो यहाँ पर ही आएगा सेंटर में, तो ये आएगा। अब इन तीनों को जो ज्वाइन कर लो, इन तीनों पॉइंट्स को आप लोग ज्वाइन कर लो एक लाइन से, तो ये कैसे आएगा, ये ऐसे आएगा, ठीक है। ये जो सेंटर वाला पॉइंट मिल रहा है ना, वो मिल जाता है, ये देखो, ये थोड़ा सा स्लाइटली आपको जो ये वाला पॉइंट है, जस्ट वन मिनट, ये जो पॉइंट है ना आपको थोड़ा स्लाइटली मूव करना पड़ेगा। मूव करो, कहाँ पर मूव करना पड़ेगा, ये यहाँ पर, ठीक है। तो ये देखो अब जहाँ पर इंटरसेक्ट हुई है वो लाइन कहाँ मिल रही है आपको, वो लाइन आपको मिल रहा है वन पर, और and one and two point five, देखो थ्री और फाइव के बीच में है, so two point five and one, ठीक है, ये वन पर आती है, टू पर और टू वन पॉइंट फाइव के बीच में नहीं है, ये two point five and one. So X axis पर कॉमा वाई एक्सिस पर हमें क्या मिल रहा है, one comma two point five, this is your answer. तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे फिर, वन कॉमा One comma two point five, one comma two point five, one comma two point five, ये होगा आपका आंसर। ठीक है, अभी हम लास्ट देखते हैं। ठीक है, लास्ट देख लेते हैं, काफ़ी वीडियो लंबा हो गया है। देखो यहाँ पर टाइमिंग भी दिख रहा होगा आप लोगों को, थोड़ा पेशेंस रखना। फिफ्थ प्रॉब्लम देख, सिक्स्थ प्रॉब्लम देख लो, लास्ट है आपका अभी। अगर मैंने यहाँ पर टू पुट किया तो मुझे क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा। अगर मैंने यहाँ पर फाइव पुट किया तो मुझे टू मिलता है। अगर मैंने माइनस वन पुट किया तो माइनस टू मिलता है। या आप कोई भी नंबर, कोई भी नंबर मतलब कोई भी दुनिया का कोई भी नंबर पुट कर सकते हो, लेकिन आपके ग्राफ पर आप लोग प्लॉट कर सको ऐसा नंबर लेना। ठीक है, यहाँ पर मैंने फोर लिया तो ज़ीरो लिख सकते हैं। अगर मैंने y को टू रखा तो मुझे x को भी मुझे टू मिलता है, और अगर मैंने y को वन रखा तो मुझे x को माइनस वन मिलता है। ठीक है, यह मैंने पहले से ही सॉल्व करके रखे हैं ताकि डायरेक्ट डायरेक्ट मैं बता सकूँ। मुझे आइडिया था कि ये वीडियो लंबा होगा इसलिए। तो मैं फर्स्ट पॉइंट पुट करती हूँ टू कॉमा ज़ीरो, टू यहाँ पर zero on x y axis, तो यहीं पर पॉइंट आएगा फर्स्ट पॉइंट। ठीक है, सो मैं यहाँ पर लिखती हूँ two comma zero. Then second is five comma two, यहाँ पर फाइव यहाँ पर टू, तो देखो फाइव कॉमा टू यहाँ पर आएगा। Then minus one minus two, minus one यहाँ पर है, माइनस टू कहाँ पर मिला, यहाँ पर। ठीक है, तो ये मेरा होगा माइनस वन माइनस टू। मैं फिर से इसको ज्वाइन करती हूँ एक स्ट्रेट लाइन से, तो मेरी एक स्ट्रेट लाइन ये ऐसी आएगी, देखो यहाँ पर आएगी ऐसे। ठीक है, जस्ट वन मिनट, हाँ ये ऐसे आएगी। ठीक है, ये आ गई। तो इसको आप फर्स्ट इक्वेशन का जो भी आपका फर्स्ट इक्वेशन है वो दे दो। क्या है आपका फर्स्ट इक्वेशन है, two x minus three y is equals to four, this is your first equation. अभी आपको इसको क्या करना है, सेकेंड इक्वेशन में हमें पुट करना है। सेकेंड इक्वेशन देखो, सेकेंड इक्वेशन देखो एक बार, कहा क्या है, फोर कॉमा ज़ीरो, फोर कहाँ पर है, ये देखो फोर है और ज़ीरो, मतलब ये यहीं पर आएगा positive x axis, four comma zero. ठीक है, four comma zero. Then two comma two कहाँ पर है, ये देखो टू और पॉजिटिव टू, ये यहाँ पर आएगा। ठीक है, टू कॉमा टू। ठीक है, then minus one comma one, minus one कहाँ पर है, ये यहाँ पर माइनस वन है, पॉजिटिव वन ये यहाँ पर है। ठीक है, तो जब मैं ये लाइन ड्रॉ करती हूँ आपको तो मुझे लाइन कैसे मिलती है देख लो, ये देखो ऐसे मिलते हैं। ठीक है, पॉइंट्स ऐसे मिलते हैं। ये देखो यहाँ पर भी आपको पॉइंट्स मिल रहे होंगे। ये देखो ये एक पॉइंट अलग है आपका, ये जो पॉइंट है दिख रहा है ना, ये आपको आउट ऑफ क्या बोलते हैं, आउट ऑफ स्टेशन जैसे बोलते हैं ना, वैसे है, ये आउट ऑफ स्टेशन है, इसको हम लोग ड्रॉ नहीं कर सकते तो इसको छोड़ देंगे। तो बाकी पॉइंट्स क्या मिले हम लोगों को, ये देखो ये यहाँ से अगर ऐसे ड्रॉ करते हैं तो ये यहाँ तक जा रहा है, ऐसे दिखो जा रहा है ये यहाँ तक। तो जब हम लोग इसको ऐसे एक्सटेंड कर लेते हैं तो जब हम इसको इक्वेशन नंबर दे दो एक बार। इक्वेशन का क्या है आपका equation, second equation three y minus x is equals to four, this is your second equation. अब ये देखो ये इंटरसेक्ट का हो रहा है, आपका सबसे मेन पॉइंट है इंटरसेक्शन। तो देखो ये एट पर इंटरसेक्ट हो रहा है, देखो ये एट पर इंटरसेक्शन हो रहा है और ऊपर कहाँ पर हो रहा है, फोर पर। देखो ये करेक्ट आ गया आपका फोर एंड एट पर। सो एक्स एक्सिस पर कहाँ पर है, X axis and Y axis पर देखो, एक्स एक्सिस पर फोर पर है, एट पर है एंड वाई एक्सिस पर फोर। ये this is your last answer. एक ये देखो ग्राफ देखो एक बार, ये देखो this is your answer, this is your scale, this is first equation, second equation, और ये आपके पॉइंट जहाँ पर आप क्या हुआ है, इंटरसेक्शन हुआ है। ये ग्राफ आप इससे मैच कर सकते हो, ठीक है, मैंने आपको मैच करने के लिए ही दिया है। तो यहाँ पर मैं लास्ट में आंसर क्या लिखूँगी, यहाँ पर मैं लास्ट में आंसर लिखूँगी एट कॉमा फोर, यहाँ पर भी मैं लिखूँगी eight comma four, x is equals to eight, y is equals to four. This is your answer. हमें सबसे हमने क्या किया अभी तक, हम लोग एक इक्वेशन को लेते थे, उसमें हम लोग x की वैल्यू पुट करते थे और y की वैल्यू हम लोग निकालते थे। ऐसे हम तीन बार करते थे। कितने बार करते थे हम लोग, तीन बार, ठीक है। तीन बार करने से हमें क्या मिला, एक टेबल मिला। उसके बाद हम सेकेंड इक्वेशन लेते थे, उसके लिए भी सेम प्रोसीजर करते थे और हम लोग सेकेंड इक्वेशन को, सेकेंड टेबल को फाइंड आउट करते हैं और उसके बाद हम लोग उसको ग्राफ में पुट करते हैं, ठीक है। तो आपके ग्राफ ऐसे मिलेंगे एंड then आपको लास्ट में ये लाइन लिखनी हुई है, ये जो लास्ट में लाइन लिखी हुई है मैंने यहाँ पर, ये यहाँ पर, तो ये आपको लिखना है। सो, ये थी आपकी एक्सरसाइज 1.2। थोड़ी सी वास्ट और लंबी है, थोड़ी सी लेंदी है, तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा और कैलकुलेशन आप बराबर साइन का ध्यान रख कर करिए, ताकि आपका एक भी साइन अगर गलत हुआ तो आपके कोऑर्डिनेट्स भी गलत होंगे एंड then आपका ग्राफ भी गलत होगा, ठीक है। तो आप फिर से वही टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। आपको x की और जब y की वैल्यू मिलेगी तो ये x और y की वैल्यू आप इस इक्वेशन में, एक इक्वेशन में x और y की पुट करिए और left hand side right hand side की इक्वल आती है कि नहीं ये चेक कर लेना, फिर आपका आंसर करेक्ट है कि नहीं आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ 1.3 के साथ। अगर उससे पहले कुछ बेसिक होगा तो हम लोग पहले बेसिक का वीडियो बनाएंगे एंड then आपकी 1.3 एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। ओके, सो अगर आपको ये पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करिए एंड प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। ओके, बाय बाय, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ।